कहानी एक career focused executive Laura Beale से शुरू होती है, जो अपने कमजोर रिश्ते और अधूरे जीवन से असंतुष्ट है। अपने प्रेमी मार्टिन और दोस्तों के एक समूह के साथ सिसिली की यात्रा के दौरान लॉरा के जीवन में एक बड़ा मोड़ आता है, जब एक पावरफुल इटालियन क्राइम फैमिली के यंग और आकर्षक नेता यंग टोरिचेली द्वारा उसका अपहरण कर लिया जाता है। मासिमो ने वर्षों पहले लॉरा को एक सपने में देखा था और वह उसके प्रति ऑब्सेस्ड हो गया था। उसे विश्वास था कि यही वह महिला है जिसके साथ उसका होना तय है। मसिमो लॉरा को एक अल्टीमेटम देता है। उसके पास उसके साथ प्यार में पड़ने के लिए तीन सौ पैंसठ दिन हैं, अन्यथा वह उसे जाने देगा। शुरू में प्रतिरोधी और भयभीत होने के बावजूद लॉरा धीरे धीरे खुद को मासिमो के भावुक और अधिकारपूर्ण स्वभाव की ओर आकर्षित पाती है। जैसे जैसे दिन बीतते हैं, मसिमो उस पर शानदार उपहारों की वर्षा करता है और उसे असाधारण यात्राओं पर ले जाता है और यह सब उस पर अपना प्रभुत्व कायम रखने के लिए जारी रखता है। लॉरा और मसिमो के बीच का रिश्ता क्रोध और हताशा से लेकर वास्तविक संबंध के क्षणों तक तीव्र भावनाओं का एक रोलर कोस्टर बन जाता है। समृद्धि और खतरे की पृष्ठभूमि के बीच लॉरा को मसिमो का एक अलग पक्ष दिखाई देने लगता है। वह उसके परेशान अतीत, उसकी आपराधिक जिम्मेदारियों के दबाव और उसके आंतरिक संघर्षों के बारे में जानती है। जैसे जैसे वे एक साथ अधिक समय बिताते हैं, लॉरा को पता चलता है कि मसिमो के लिए उसकी भावनाएं केवल जीवित रहने से परे विकसित हो रही हैं। हालांकि उसकी कैद की परिस्थितियों को देखते हुए उसकी भावनाओं के नैतिक इम्प्लीकेशंस एक केंद्रीय संघर्ष बने हुए हैं। फिल्म स्टॉकहोल्म सिंड्रोम की कॉम्प्लेक्सिटीज पर प्रकाश डालती है, सहमति, हेरफेर और प्यार और जुनून के बीच की पतली रेखा के बारे में सवाल उठाती है। मसिमो की अधिकारिता और नियंत्रित व्यवहार ने एक स्वस्थ रिश्ते की रेखाओं को धुंधला कर दिया है, जिससे मीडिया में टॉक्सिक रिलेशनशिप्स के प्रतिनिधित्व के बारे में बहस छिड़ गई है। जैसे ही फिल्म अपने क्लाइमैक्स पर पहुंचती है, मसिमो के साथ लॉरा का समय समाप्त हो जाता है। उसने भावनाओं के बवंडर का अनुभव किया है और किसी तरह उसकी देखभाल करने आई है। फिर भी मसीमो के साथ उसका संबंध उथल पुथल भरा है, जो वास्तविक स्नेह और उसकी कैद के मनोवैज्ञानिक प्रभाव के मिश्रण से प्रेरित है। फिल्म दर्शकों को सस्पेंस में छोड़ देती है, सोचती है कि क्या लॉरा तीन सौ पैंसठ दिन पूरे होने के बाद मासिमो के साथ रहना पसंद करेगी या उसकी पकड़ से बच जाएगी। तीन सौ फेस्टिव डेज इच्छा, शक्ति की गतिशीलता और आकर्षण की जटिलताओं के विषयों की पड़ताल करता है। यह एक ऐसी कहानी है जो लोकप्रिय संस्कृति में सहमति, हेरफेर और अस्वास्थ्यकर रिश्तों के चित्रण के बारे में चर्चा छेड़ने के साथ साथ गुदगुदाने और भड़काने का प्रयास करती है।
फ़िल्म की विवादास्पद प्रकृति ने भावुक प्रशंसकों और कठोर आलोचकों दोनों को आकर्षित किया है, जो इसके विषयों और कहानी कहने के विकल्पों की विभाजनकारी प्रकृति को उजागर करता है।